जय हिंद प्यारे साथी, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2021 की भर्ती के बारे में। इस वीडियो में मैं आप सभी को बहुत ही ज़रूरी जानकारी देने वाला हूं। आप सभी को बताने वाला हूं कि आपके Normalisation में नंबर बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। 100% गारंटी के साथ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा कि आपके नंबर Normalisation में घट सकते हैं या बढ़ सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप सभी को पूरी जानकारी एकदम सही और ऑथेंटिक मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं और यहाँ पे आप सभी को बताते हैं पूरे Normalisation के बारे में और आपके नंबर कैसे इंक्रीज होंगे, कैसे डिक्रीज होंगे, वो सारी चीज़ें आप सभी को यहाँ पे बताने वाला हूँ कि किसे कितना बेनिफिट होने वाला है। तो देखिए, ये सारी चीज़ें जानने के लिए सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि Normalisation होता किस टाइप का है, कितने टाइप का होता है, किस तरीके से ये काम करता है। उसी के बाद आप सभी को पता चल पाएगा कि आपके Normalisation में नंबर घटेंगे या बढ़ेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप सभी को बता दें कि Normalisation जो होता है वो कितने टाइप का होता है, दो टाइप का होता है। तो इसमें पहला जो टाइप होता है वो होता है Z Method, ठीक है, और सेकेंड सॉरी और सेकेंड जो टाइप होता है वो होता है इक्की परसेंटाइल, ठीक है। ये दो टाइप का आपका Normalisation होता है। इस चीज को आप पहली बार समझिए। तो अब देखिए, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ SSC GD कांस्टेबल के लिए। तो SSC GD कांस्टेबल में आपका जो Normalisation अप्लाई होता है वो होता है नंबर वन, यानी Z Method का Normalisation आपका यूज होता है SSC GD कांस्टेबल की भर्ती में। बाकी इक्की परसेंटाइल जो आपका मेथड होता है वो होता है कुछ स्टेट गवर्नमेंट की जॉब में होता है, बैंक वगैरह में जो आपका होता है वो होता है इक्की परसेंटाइल। तो इक्की परसेंटाइल क्या होता है, अलग से आपको बता देता हूं थोड़ा सा। इक्की परसेंटाइल ये होता है कि हर एक सब्जेक्ट को अलग से स्केल्ड करके नॉर्मलाइज किया जाता है। यानी जैसे आपका SSC GD कांस्टेबल है, SSC GD कांस्टेबल में पूरी शिफ्ट को, यानी पूरी शिफ्ट को आपको नॉर्मलाइज किया जाएगा और नॉर्मलाइज करने के बाद ऑल ओवर पेपर को सभी को एवरेज करके स्केल्ड करके नॉर्मलाइज किया जाता है। लेकिन इक्की परसेंटाइल में क्या होता है, जैसे कि मान के चलिए चार सब्जेक्ट हैं, ये अगर SSC GD पे अप्लाई होता तो चारों सब्जेक्टों को पहले स्केल्ड किया जाता और स्केल्ड करने के बाद फिर अलग अलग नंबर नॉर्मलाइज किए जाते और हर एक सब्जेक्ट में अलग नंबर घटते और बढ़ते। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि SSC GD में बात करें तो यहाँ पे होगा आपका Z Method. तो Z Method में आपका क्या होता है वो आप सभी को क्लियर कर दूं कि Z Method में आपके पूरी जो आपका पेपर होगा, जैसे पेपर में मान के चलिए आपके चार शिफ्ट चार पेपर थे, तो चारों पेपर में जैसे कि मान के चल लेते हैं कि 20 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर होगा उसको पूरे को नॉर्मलाइज करेगा और पूरे पेपर को नॉर्मलाइज करने के बाद स्केल्ड करने के बाद सॉरी स्केल्ड करने के बाद नॉर्मलाइज स्कोर कर देगा और उसका टोटल स्कोर यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। तो ये होता है आपका Z Method और इक्की परसेंटाइल भी आप सभी को पता चल गया और कि यहाँ पे आपका SSC GD में कौन सा मेथड यूज करेगा ये भी आप सभी को क्लियर हो गया। अब बहुत सारे लोगों का कहना है कि 30 नंबर वालों को ज्यादा बेनिफिट होगा, तो अब कैसे बेनिफिट होगा भाई मुझे नहीं पता कि अगर ये होता है कि ज़्यादा कम नंबर लाने पे ज़्यादा नंबर मिलते हैं तो इसका मतलब तो ये है कि नेगेटिव में जो दो नंबर और एक नंबर जिनके नेगेटिव में नंबर आए होंगे, इसका मतलब तो ये है कि उनके नंबर 101 आएँगे, मतलब 100 का तो पेपर है ही, दो चार नंबर और उन्हें बोनस के में भी दे दिए जाएं, तो इसका मतलब तो ये हो गया कि पढ़ना लिखना नहीं है, केवल ये सोचना है कि कम से कम नंबर कैसे लाए जाएं ताकि Normalisation का बेनिफिट लेके अपने नंबर 100 कर लिए जाएं। तो भाई इस चीज़ का कोई भी आधार नहीं है, आप अच्छी तरह समझ सकते हैं कि ऐसा कौन सा मेथड होगा जिसमें जितने कम नंबर लाए जाएं कि उतने नंबर इंक्रीज हो जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा लोग चिल्लाने के भाई 30 वाले, 25 वाले, 20 वालों को ज़्यादा बेनिफिट होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बेनिफिट कैसे होता है वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। देखिए एक तो हम यहाँ पे समझते हैं कि मान के चलिए दो कैंडिडेट हैं, दो कैंडिडेट में समझ के चलते हैं कि एक कैंडिडेट ने टोटल अटेम्प्ट किए 75 और एक दूसरा कैंडिडेट है जिसने अटेम्प्ट किए 55, ठीक है। एक 75 अटेम्प्ट कर रहा है, एक 55 अटेम्प्ट कर रहा है। आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके नंबर घट रहे हैं या बढ़ रहे हैं, आप खुद एनालिसिस इस चीज़ को कर पाएंगे। मैं आपको क्लियर आपके भी बता दूंगा। तो अब इसमें होगा क्या कि मान के चलिए इसने 75 अटेम्प्ट किए तो इसने गलत जो क्वेश्चन की संख्या थी वो कितनी थी, 20 इसने गलत कर दिए, और इस 55 वाले के टोटल गलत हुए 4, ठीक है। अब इसके 20 तो गलत हो गए तो 75 में से 20 तो ये सीधे सीधे यहाँ पे माइनस हो गए, तो इसके बचे 55, और इसने 55 में से टोटल इसने कितने गलत किए 4, तो इसके बचे 51। अब इसके नेगेटिव के कटेंगे तो 20 इसने क्वेश्चन गलत किए तो वन बाय फोर की नेगेटिव मार्किंग है तो 5 नंबर इसके माइनस हो जाएंगे, तो यहाँ पे बचेंगे इसके 50। और इसने यहाँ पे 4 गलत किए तो 4 के लिए इसका एक नंबर कट जाएगा, तो यहाँ पे इसके कितने रह जाएंगे 50। अब देखिए यहाँ पे ये मेन चीज है, खेल पूरा यहीं पे होता है कि इसने 75 अटेम्प्ट किए और इसने 55 अटेम्प्ट किए, लेकिन फाइनल में जाके इनके नंबर दोनों के रो मार्क्स, रो मार्क्स दोनों के इक्वल हैं 50-50। अब इसमें बेनिफिट के हो, कैसे होगा, अब आपको ये बताने की जरूरत नहीं है। उम्मीद है कि जो मैंने आपको तरीका बताया था Z Method वाला, उससे आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे बेनिफिट कैसे होता और यहाँ पे अब किसे बेनिफिट होगा तो इसका बता देता हूं। अगर यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती तो किसे बेनिफिट होता, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उसे यहाँ पे बेनिफिट होता जिसकी शिफ्ट हार्ड होती, ठीक है। अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, बट अभी यहाँ पे आपकी नेगेटिव मार्किंग ऐड है तो किसे बेनिफिट होगा, अब आप समझ लीजिए कि यहाँ पे बेनिफिट होगा नीचे वाले कैंडिडेट को, क्योंकि यहाँ पे आपका मेथड क्या आ जाएगा, एक्यूरेसी वाला आपका मेथड आ जाएगा, जिसकी एक्यूरेसी ज्यादा होगी उसे नंबर दिए जाएंगे। क्योंकि अब यहाँ पे देखिए कि इसने 55 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और 4 गलत किए, यानी 10% से भी कम गलत करके आ रहा है बंदा, अप्रोक्स 8% के करीब इसने गलत किए हैं। और यहीं पे 75 वाले ने कितने गलत किए, 15, लगभग यहाँ पे 18% के आसपास, सॉरी 18% क्यों, 7 15 20 25% के आसपास इस कैंडिडेट ने गलत किए हैं, 25 से 26 परसेंट। तो अब आप समझ सकते हैं एक कैंडिडेट ऐसा है कि जो 10 परसेंट से कम उसके गलत हैं, एक्यूरेसी उसकी ज़्यादा बढ़िया हो गई, लगभग 90 परसेंट उसकी एक्यूरेसी हो गई, और जिसने 25-26 परसेंट गलत की उसकी 74 परसेंट एक्यूरेसी हुई। तो अब आप खुद बताइए कि 74 परसेंट वाले को बेनिफिट होगा या 94 90 परसेंट एक्यूरेसी वाले कैंडिडेट का बेनिफिट होगा, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है, इसीलिए ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि 55 अटेम्प्ट करके वो बंदा लाता है 50 और ये 75 इसने अटेम्प्ट की और उसके बाद भी इसका 50 आ रहा है, तो यहाँ पे जो बेनिफिट होगा वो हो जाएगा आपका सेवन फिफ्टी फाइव वाले कैंडिडेट का। तो यही चीज आपको समझनी है कि आप खुद लगाइए कि अगर आप 60 क्वेश्चन लगा के आ रहे हैं, अगर आपने पांच गलत किए हैं और एक बंदा है 90 क्वेश्चन उसने अटेम्प्ट किए और उसके 20 गलत हो रहे हैं या 30 गलत हो रहे हैं, तो निश्चित तौर पे बेनिफिट 60 वाले को ही मिलेगा। नंबर 60 वाले के ही ज्यादा होंगे, आप देख लेना, भले ही अभी रो मार्क्स में आपको डिफरेंस देखने के लिए मिल रहा हो। जैसे कि यहाँ पे भी 75 वाले के वास्तव में तो नंबर कितने थे, यहाँ पे देखने के बाद दोनों के 50-50 हो जा रहे हैं, लेकिन जब इन दोनों के नंबर बढ़ेंगे तो 55 वाले के नंबर इतने इंक्रीज हो जाएंगे जितना कि 75 वाला कभी सोच भी नहीं पाएगा। ये बात एकदम 100% आपकी कंफर्म है। और देखिए नंबर की अगर मैं बात करूं कि इंक्रीज कितने हो सकते हैं, कितने नंबर आपके इंक्रीज हो सकते हैं, तो ये वहां पे अगर मैं बात करूं लगभग 7 से 8 नंबर नॉर्मली आपके इंक्रीज हो सकते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, 7 से 8 नंबर आराम से इंक्रीज होंगे। 2018 की भर्ती में भी इतने नंबर इंक्रीज हुए थे, लेकिन यहाँ पे कुछ चीजें चेंज हो गई है, जैसे कि आपकी नेगेटिव मार्किंग का ऐड होना, इसी की वजह से आपका जो एक्यूरेसी का मेथड है एक्यूरेसी पे डिपेंड करेगा आपका Z Method Normalisation. तो इस चीज को कभी भी अवॉइड ना करें। देखिए होता क्या है कि ज्यादा ज्यादा संख्या किसकी होती है, कि मतलब कम वालों की संख्या ज्यादा होगी ना, कि अभी आप देखने लग जाएं कि भाई 80 मार्क्स कितने के आए, तो कम के ही होंगे, वहीं पे आप चेक करने लग जाओ कि 25 मार्क्स कितने के आए, तो ज्यादा के ही आएंगे, तो बेनिफिट किसके पक्ष में बोलने में 25 वाले के में। लेकिन हम नुकसान कर रहे हैं 80 वाले का, 25 वाले का भी, क्योंकि हम उसे गलत जानकारी दे रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने आप सभी को एकदम क्लियर समझा दिया, तो आप खुद समझ सकते हैं कि आपकी जितनी बढ़िया एक्यूरेसी होगी उतना बढ़िया आपको नंबर यहाँ पे Normalisation में मिलेंगे, क्योंकि सिर्फ हार्ड एंड इजी ये तो एक मेथड है ही, इन दोनों पे तो डिपेंड करेगा ही, साथ में आपकी एक्यूरेसी भी आपका बहुत बड़ा रोल निभाएगी। तो जिसकी एक्यूरेसी बढ़िया होगी उसे निश्चित तौर पे बहुत ही अच्छे नंबर यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूं कि किसे कितने ज्यादा मिलेंगे, किसे कितने कम मिलेंगे, 30 वाले के नंबर बढ़ेंगे या 60 वाले के बढ़ेंगे या 70 वाले के बढ़ेंगे, इससे कोई मैटर नहीं करता। मान के चलिए कोई कैंडिडेट है 90 क्वेश्चन उसने अटेम्प्ट की और वो केवल क्वेश्चन गलत करके आता है 5, तो और एक बंदा है 60 करके आता है और ये क्वेश्चन गलत करता है 6, मान के चल लो, तो आप क्या मानोगे कि 60 नंबर वाले के ज्यादा इंक्रीज हो जाएंगे? भाई कैसे गल, कैसे हो जाएंगे, 90 वाले के भी तो इंक्रीज होंगे। उसकी एक्यूरेसी देखो, केवल 5 क्वेश्चन गलत करके आ रहा है, ये 6 क्वेश्चन गलत करके आ रहा है, ये यहाँ पे क्वेश्चन 6% लगभग गलत कर रहा है और ये यहाँ पे 10% गलत कर रहा है। तो आप ये मत मान के चलो कि 60 वाले के ज़्यादा इंक्रीज होंगे, ज़्यादा इंक्रीज उसके होंगे जिसने ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ ज़्यादा नंबर लाया है, निश्चित तौर पर उसी के नंबर ज़्यादा इंक्रीज होंगे।
उम्मीद करता हूं कि Normalisation वाला जो मेथड है वो एकदम आपका क्लियर हो गया होगा और इसके बाद आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा। साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को रेगुलर मिलती रहे। सो फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।